हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Archit. Welcome to engine buddies. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे Engine Buddies के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम आपके लिए लेके आए हैं marutisuzukinexa के थ्रू आने वाली इनकी सबसे फ्लैगशिप कार, ये है हमारे पास INVICTO। आप अगर एक अपनी फैमिली के लिए एक MPV लेना चाह रहे हैं, स्पेशियस, लग्जूरियस और कंफर्टेबल, तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है जो अभी आपको Indian मार्केट में मिलता है। ये दो गाड़ियां सेम आती है, एक आती है toyota में उनकी हाई क्रॉस, और उन्होंने भी इधर इसको सुजुकी को भी दिया है, ये इसमें दिए इन्होंने INVICTO। इनका ग्रैंड विटारा और हाई राइडर भी ऐसा ही प्रोडक्ट है। वहाँ toyota की आपको हाई राइडर मिल जाती है और यहाँ नेक्सा में ये लोग ग्रैंड विटारा देते हैं। इसकी जो कॉन्फ़िगरेशन है, वेरिएंट्स हैं, बिल्कुल सिंपल रखे हैं मारुति ने। इसमें आपको दो ही तरह के ऑप्शंस मिलते हैं, एक आता है जेटा प्लस और एक आता है अल्फा प्लस। मारुति इसको सिर्फ और सिर्फ आपको पेट्रोल हाइब्रिड इंजन के साथ ऑफर करती है। इसमें ऐसा ऑप्शन नहीं है कि आप सिर्फ पेट्रोल ले लीजिए, आपको पेट्रोल हाइब्रिड इंजन मिलेगा। जेटा प्लस जो है वो आपको ऑन रोड लगभग तीस लाख चालीस हजार रुपए की पड़ती है, और जो टॉप वेरिएंट है जो आज हमारे पास खड़ा हुआ है अल्फा प्लस, ये आपको लगभग चौंतीस लाख रुपए में ऑन रोड मिल जाएगी। जिस रेट में आजकल गाड़ियाँ आ रही है उस रेट के हिसाब से ये पूरी तरह जस्टिफाइड है। आप देखिएगा पूरा वीडियो एंड तक बने रहिएगा, आपको समझ आ जाएगी इस गाड़ी की इतनी प्राइस क्यों है। सबसे पहले आपको गाड़ी के फ्रंट से स्टार्ट करते हैं, हम आपको साथ में बताते भी जाएंगे कि जेटा प्लस में क्या नहीं आता है, अल्फा प्लस में क्या एक्स्ट्रा आ रहा है। इसमें आपको यहाँ पर फ्रंट में वाइट एलईडी के साथ हेडलाइट्स आ जाती है, ट्विन लाइट के साथ आती है। इसमें दो कैबिन्स आते हैं अलग-अलग लाइट के। नीचे आपको इसमें डीआरएल मिल जाती है, एलईडी इंडिकेटर मिल जाता है, चार आपको फ्रंट पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, रिवर्स में चार पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, इसमें आपको 360 डिग्री कैमरा भी मिल जाता है। जेटा के अंदर आपको कोई भी पार्किंग सेंसर नहीं मिलता है, ना फ्रंट में ना बैक साइड में। जेटा में आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा मिल जाता है, लेकिन रिवर्स पार्किंग सेंसर्स नहीं दिए गए हैं। हालांकि गवर्नमेंट का एक रूल है, एक लॉ निकाला हुआ है कि आपको रिवर्स में किसी भी तरीके का पार्किंग असिस्टेंस देना है, वो बेस मॉडल हो या टॉप मॉडल हो। इन्होंने उस असिस्टेंस के नाम पे सेंसर्स नहीं दिए हैं, कैमरा दे दिया है। ठीक है, आपको सेंसर्स नहीं मिले लेकिन कैमरा मिल गया, आपको विजिबिलिटी तो आ ही रही है क्योंकि गाड़ी की लंबाई पूरी है, काफ़ी लंबी चौड़ी गाड़ी है ये, तो आपको पीछे का व्यू लगता है रिवर्स करते हुए गाड़ी में। INVICTO के अंदर आपको कोई भी तरह का फॉग लैंप नहीं मिलता है। इसकी जो वो दूसरी वाली गाड़ी आती है toyota की हाई क्रॉस, उसके अंदर आपको फॉग लैंप मिल जाता है। चलिए अब आपको गाड़ी के टायर के बारे में बताते हैं। इस अल्फा प्लस के अंदर आपको 17 इंच का अलॉय व्हील मिल जाता है, जिसकी जो प्रोफाइल आती है वो है 217 60 आर सत्रह। का जो स्पेयर व्हील है वो गाड़ी के नीचे की तरफ प्लेस्ड आता है और वो एक साइज छोटा आता है, वो 16 इंच का आता है और स्टील रिम के साथ आता है। यहाँ से देखिए आप गाड़ी की लंबाई, कितनी लंबी गाड़ी है, गाड़ी की लेंथ बहुत ही ज़बरदस्त है। गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस भी आपको अच्छी मिल जाती है, इसमें आपको 185 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। अगर आप टोयोटा हाईक्रॉस का भी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल में उसका भी वीडियो है, ऊपर आई बटन में लिंक आ रहा होगा, वहाँ जाकर के वीडियो देख सकते हैं। इसका फ्यूल टैंक आपको 52 लीटर्स का मिल जाता है, काफ़ी अच्छे खासे साइज़ का टैंक है इसका। इसमें जेटा प्लस और अल्फा प्लस दोनों में आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। पीछे देखिए, इसमें आपको सारा एलईडी लाइट्स का सेटअप मिल जाता है, इंडिकेटर्स भी और ब्रेक लाइट्स भी। यहाँ आपको इसमें इन्विक्टो की बैजिंग मिल जाती है, सेंटर में सुजुकी की बैजिंग मिल जाती है। पीछे जैसा मैंने आपको बताया था, इस टॉप वेरिएंट के अंदर आपको पार्किंग सेंसर्स भी मिल जाते हैं। अब देखिए लग्जरी वाली बात आपको दिखाते हैं। इस इन्विक्टो के अंदर आपको पावर टेलगेट मिल जाता है। यहाँ एक बटन आता है, इसे आप दबाइए और ये देखिए ये टेलगेट अपने आप ऊपर होता है। स्पीड भी इसकी अच्छी है, आपने देखा होगा कई गाड़ियों में इसकी स्पीड काफ़ी स्लो होती है, हमको काफ़ी वेट करना पड़ता है। ये देखिए MPV का सबसे बड़ा आनंद, सबसे बढ़िया प्लस पॉइंट, तीनों रोज अप होने के बाद ये पीछे वाली रो रिक्लाइन भी हो रखी है, उसके बाद भी आपको कितना बूट स्पेस मिल रहा है। देखिए इसमें आपको लगभग 239 लीटर्स का बूट स्पेस मिल जाता है तीनों रोज खुलने के बाद भी। और अगर आप बूट स्पेस और बढ़ाना चाहते हैं तो इसकी थर्ड रो को फोल्ड कर दीजिए, ये देखिए इस तरीके से हो जाती है। ये बीच वाला आपने इनोवा क्रिस्टा में भी देखा होगा, इसको हटाना पड़ता है, इसको भी फोल्ड कर देते हैं। ये देखिए ये इसकी थर्ड रो भी फ्लैट फोल्ड हो जाती है और लगभग साढ़े छः सौ लीटर का आपको इसमें बूट स्पेस मिल जाता है। इसमें यहाँ आपको थोड़ी बहुत स्पेस यहाँ पर भी मिल जाती है। देखिए यहाँ नीचे भी आप अपना सामान रख सकते हैं और ये फ्लैप है, ये बंद हो जाता है। इसमें आपको यहाँ पर पीछे बूट लाइट भी मिल जाती है, रात को सामान वगैरह रखने में काफ़ी काम आती है। देखिए चलिए इसकी बूट को आपको बंद करके दिखाते हैं। इसमें सेंसर भी आता है, कई लोग घबराते हैं भाई इलेक्ट्रिक टेलगेट है, बच्चे का हाथ आ जाए, कोई बच्चा खड़ा हो। मैं आपको खड़ा होकर दिखाता हूँ, अगर इसको हम बंद करते हैं और अगर यहाँ कोई है तो ये कैसे वापस खुल जाती है। ये देखिए ये बंद हो रही है, मैं बैठा हूँ और ये अब मेरे टच होने वाली, ये देखिए इसने ऑब्जेक्ट डिटेक्ट करी, इसने मुझे डिटेक्ट करा और ये वहीं पर रुक गई। ये आपको दबाएगी नहीं, किसी भी तरीके की इंजरी ये गाड़ी आपको नहीं करेगी। फिर आप इसका जो बटन है, आप इस बटन को प्रेस करके ये देखिए बूट वापस से ऊपर चले जाइए, आपका जो भी बच्चा या आदमी फंस रहा है उसे बाहर निकाल लीजिए। अब इसको बंद कर देते हैं। देखिए अब अगर आपकी कोई ऑब्जेक्ट डिटेक्ट नहीं करता है, ये स्मूथली अपने आप जाकर के बंद हो जाएगी। इसमें देखिए यहाँ पीछे कैमरा प्लेस्ड है, 360 डिग्री कैमरा आता है, हर तरफ चारों तरफ कैमरे लगे हुए हैं, बहुत अच्छा व्यू आता है इसके अंदर गाड़ी में। इसमें यहाँ हाइब्रिड की बैजिंग आ जाती है। इनकी बाकी गाड़ियों में आपने देखा होगा आपको स्मार्ट हाइब्रिड मिलता है, जो माइल्ड हाइब्रिड कहलाता है टेक्निकली। इसमें आपको स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड मिल जाता है। अब गाड़ी के आगे फ्रंट सीट पर चलते हैं और गाड़ी की स्पेस आपको बताते हैं कि जो MPV है क्यों इतनी ये जानी मानी है कि भाई इसमें आपको इतना स्पेस मिलता है, कंफर्ट मिलता है। ज़्यादातर गाड़ियों में आपने देखा होगा आपको गाड़ियों में यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर मिलता है। इस गाड़ी में किसी भी तरीके का देखिए रिक्वेस्ट सेंसर नहीं आता है। आप सीधा इसमें अपना हाथ डालिए और ये गाड़ी अनलॉक हो जाती है। ये देखिए, और इसको लॉक करने के लिए, अनलॉक करने के लिए एक फीचर और है, यहाँ पर ये दो लाइन बनी हुई है, इसको आप स्वाइप कर दीजिए। ये देखिए अब इसको स्वाइप कर देंगे, उससे भी ये गाड़ी लॉक हो जाती है। अब इस गाड़ी के अंदर आपको बैठ के दिखाते हैं कितनी स्पेस हमको मिलती है। ये देखिए, गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस अच्छी है, गाड़ी की हाइट भी इतनी है, आप सीधा वॉक इन करते हुए बैठ सकते हैं। इस गाड़ी में वेलकम फीचर आता है। मैं जैसे आप देखिएगा थोड़ा पास आके कि मैं गाड़ी में बैठा हूँ, मैं गाड़ी का पावर बटन दबाता हूँ। ये देखिए, ये गाड़ी मेरे को अपने आप आगे की तरफ लेके गई है। जो भी लास्ट सीट है वहाँ पर ये मुझे सेट कर देती है। इसमें आपको दो मेमोरी फंक्शंस भी आ जाते हैं, दो तरह के आप मेमोरी सेट कर सकते हैं। गाड़ी कैसे आप मतलब अलग अलग ड्राइवर गाड़ी ड्राइव करते हैं तो इसमें आपको ये सारा एट वे एडजस्टेबल सीट मिल जाती है। ये सारा इलेक्ट्रिक सिस्टम है, आप इलेक्ट्रिकली सीट को आगे पीछे ऊपर नीचे कर सकते हैं और अपना बैक रेस्ट भी एडजस्ट कर सकते हैं। इसका जो स्टेयरिंग है ये आपको टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों मिल जाता है। ये देखिए, इसकी आप हाइट और रीच दोनों एडजस्ट कर सकते हैं। मैं इस आगे वाली सीट को अपनी ड्राइविंग पोजीशन के हिसाब से एडजस्ट कर देता हूँ। ये देखिए, ये मेरे लिए ऑटोमेटिक गाड़ी चलाने के लिए एक अच्छी ड्राइविंग पोजीशन है। अब आपको पीछे वाली सीट पर चल के उसका कंफर्ट दिखाता हूँ कैसा आता है। ये देखिए, ये देखिए, ये ये मैं इसके पीछे वाली सीट पे बैठा हूँ। आगे वाली सीट मेरे हिसाब से एडजस्ट है। आपको पता ही है मेरी हाइट पाँच दस है, उसके बाद भी कितनी जगह मिल रही है। अगर मैं पैर पर पैर रख के आराम से भी बैठना चाहूँ तो मेरी हाइट वाले आदमी को तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। छः फीट का आदमी भी बैठेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। इतना देखिए नी रूम है, लेग रूम में कोई कमी नहीं है। हेडरूम भी देखिए, इसके अंदर आपको इतना हेडरूम अभी भी मेरे पास बच रहा है पैनारोमिक सनरूफ होने के बाद भी। इसको अगर आप टोयोटा हाईक्रॉस से कंपेयर करते हैं तो उसके टॉप वेरिएंट में आपको यहाँ पर ऑटोमेन सीट्स भी आ जाती है। उसमें आपको यहाँ पर अपने काफ्स का सपोर्ट भी मिल जाता है। यहाँ पर एक सपोर्ट है जो थोड़ा सा ऊपर हो जाता है, वो आप हमारे चैनल पर वीडियो में जाके देख सकते हैं। इन्विक्टो का जो अल्फा प्लस आता है ये सिर्फ और सिर्फ सेवन सीटर कॉन्फ़िगरेशन में अवेलेबल है। इसमें आपको बेंच सीट का ऑप्शन नहीं आता, इसमें आप सिर्फ कैप्टन सीट्स ही ले सकते हैं। इसका जो जेटा प्लस आता है उसमें आप बेंच सीट भी ले सकते हैं और कैप्टन सीट्स भी ले सकते हैं। लगभग तीस से चालीस हज़ार रुपये कैप्टन सीट्स वाला वेरिएंट आपको महंगा पड़ता है। अगर आप बेंच सीट लेंगे तो वो आपको लगभग तीस लाख रुपए ऑन रोड का पड़ेगा। कैप्टन सीट्स वाला जेटा प्लस इन्विक्टो लेंगे तो वो आपको तीस लाख चालीस हज़ार रुपये का पड़ेगा। अब इसकी थर्ड रो भी आपको बताते हैं। MPV का जो सबसे बढ़िया पॉइंट है जो मुझे अच्छा लगता है, एसयूवी में नहीं मिलता है, कि इसके थर्ड रो में भी आपको अच्छी खासी स्पेस मिलती है। इस सीट को आगे स्लाइड कर देते हैं, ये देखिए इस तरीके से स्लाइड हो जाती है, अच्छी खासी जगह मिलती है हमको जाने के लिए। यहाँ पैर रखने की जगह भी है। मैं आपको पीछे जाके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये मैं आ गया हूँ इसकी थर्ड रो में। इस सीट को एडजस्ट कर देता हूँ, इस तरफ से मैं आपको समझा देता हूँ। अभी आगे एक डिसेंट हाइट का आदमी बैठ सकता है और मैं बैठा हुआ हूँ, ठीक है, मेरे पास अच्छी स्पेस है, एसयूवी के हिसाब से तो काफ़ी अच्छी है। इसको रिक्लाइन भी कर लेते हैं। रिक्लाइन करने से स्पेस देखिए कितना बढ़ गया और रिक्लाइन एंगल देखिए आप, ये इसका मिनिमम रिक्लाइन एंगल है और ये मैं इसके मैक्सिमम रिक्लाइन एंगल के ऊपर बैठा हूँ। थर्ड रो पैसेंजर्स के लिए भी एसी कूलिंग का भी पूरा ध्यान रखा गया है। देखिए यहाँ थर्ड रो तक आपको यहाँ पर टॉप में वेंट्स मिलते हैं, ग्रैब हैंडल है, यहाँ पर थर्ड रो वाले पैसेंजर्स के लिए लाइट मिल जाती है और सेफ्टी के हिसाब से भी आपको थ्री पॉइंट सीट बेल्ट भी मिल जाती है। जगह भी काफ़ी है, यहाँ पर भी देखिए सामान रखने की जगह है, कप होल्डर्स हैं, पूरी मतलब एक प्रैक्टिकल MPV है। अगर आपके पूरे एक ही फैमिली के पाँच सात लोग ट्रैवल कर रहे हैं, थोड़ा बहुत लगेज भी है, आप आराम से बढ़िया लंबा रास्ता ट्रैवल कर सकते हैं। चलिए, ये तो हमने आपको गाड़ी का स्पेस और कंफर्ट बता दिया। अब इस गाड़ी के फीचर्स बताते हैं, इंटीरियर बताते हैं कि कैसा इसमें आपको मिलता है। ये मैं आ गया हूँ इस गाड़ी के फ्रंट कैबिन के अंदर। देखिए इसका बटन दबा दबा के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इस तरीके का कुछ इंटीरियर आपको इसके अंदर मिल जाता है। यहाँ आपको जेटा प्लस अल्फा प्लस दोनों में आगे फ्रंट में आपको लेदरेट मिल जाता है। जेटा प्लस में आपको यहाँ साइड डोर्स के अंदर सॉफ्ट टच नहीं मिलता है, इसमें आपको डोर के ऊपर भी सॉफ्ट टच मिल जाता है। जेटा प्लस के अंदर आपको 8 इंच की स्क्रीन मिलती है, अल्फा प्लस में आपको 10.1 इंचेस की स्क्रीन मिल जाती है। इसके अंदर आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले सारे कुछ फीचर्स मिल जाते हैं। इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये आपको मारुति वाले फॉर्मेट से थोड़ा अलग मिलेगा। ये जो हाई क्रॉस में आता है वो वाला है, क्योंकि ये जो टोयोटा हरमन का सेटअप देती है आपको इसमें वो वाला सारा ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा। देखिए आपको हमने हमारी लास्ट एक्सेल सिक्स की वीडियो में दिखाया था कि इनका वो एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है जो ये ग्रैंड विटारा, बलेनो, एक्सेल सिक्स सबके अंदर देते हैं। इसमें आपको डिफरेंट मिलेगा, ये टोटली टोयोटा वाला सिस्टम इंटरफेस आपको मिल जाएगा। इसका इंटीरियर देखिए कितना बढ़िया है, ऑल ब्लैक इंटीरियर है और बीच में आपको ये गोल्ड कलर के इंसर्ट्स हैं। ये शैम्पेन गोल्ड कलर है, ये देखिए यहाँ एसी वेंट्स में भी चलता है और सेंटर में भी ये पूरा एक फ्रेम इन्होंने शैम्पेन गोल्ड कलर का दे रखा है। इसमें आपके एसी वेंट्स देखिए आपको आगे फ्रंट में चार एसी वेंट्स मिल जाते हैं और पीछे भी जो इसके एसी वेंट्स हैं वो देखिए दोनों तरफ साइड में चलते हैं और थर्ड रो तक भी जाते हैं, क्योंकि इसमें यहाँ बीच में पैनारोमिक सनरूफ आती है। तो जो इनोवा का स्टैंडर्ड फॉर्मेट था एक्सेल सिक्स में MPV का आता है कि ये सेंटर में MPV के अंदर आपको एसी यूनिट मिलता है, वो इसमें नहीं लगा सकते थे क्योंकि इसमें सनरूफ पैनारोमिक आती है। साइड में इस थर्ड रो तक इसमें पूरे एक्सटेंड करे गए हैं। ये जो इन्विक्टो और हाई क्रॉस आती है इसके अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिलता है, ना हाई क्रॉस के किसी भी वेरिएंट में आपको मैनुअल मिलता है और ना इन्विक्टो के किसी भी वेरिएंट में आपको मैनुअल मिलेगा। इन दोनों गाड़ियों के आप भले ही बेस मॉडल लो, टॉप मॉडल लो, आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिलेगा ही मिलेगा। और ये गियर भी देखिए कितनी अलग जगह पे है, ये सामने इंक्लाइंड वाली जगह पर प्लेस्ड है और गियर भी काफ़ी अच्छा टैकी सा है। मुझे तो चलाने में बड़ा मज़ा आ रहा है क्योंकि रूटीन में तो हम नॉर्मल यहाँ वाले गियर लगाते हैं, ये एक अलग जगह गियर दिया हुआ है, चेंज करने में भी काफ़ी कंफर्टेबल है।
ये इसके अल्फ़ा प्लस के अंदर आपको फ्रंट दोनों सीट्स वेंटिलेटेड मिल जाती है। देखिए इधर इसका बटन है और ये इधर ड्राइवर साइड के लिए भी आपको सेपरेट बटन मिल जाता है। इसका जो जेटा प्लस आता है उसके अंदर आपको वेंटिलेटेड सीट्स नहीं मिलेंगी। इसमें आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी मिल जाता है। इसके सारे कंट्रोल्स आपको यहाँ फ्रंट में मिल जाते हैं। पीछे वाले पैसेंजर्स भी, भी अपने एसी को कंट्रोल कर सकते हैं। उसका जो सारा कंट्रोल है वो आपको यहाँ सेंटर आर्मरेस्ट के पीछे मिल जाता है। जैसा मैंने आपको बताया था इसमें 360 डिग्री कैमरा भी आता है, उसका यहाँ एक बटन मिल जाता है। देखिए व्यू, यहाँ काफ़ी सारे बटन है। इसमें आपको हैंड ब्रेक भी इलेक्ट्रिक मिल जाता है, ऑटो होल्ड का ऑप्शन मिल जाता है, तरह तरह के ड्राइव मोड्स मिल जाते हैं, ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन है, ईवी का बटन है। इस व्यू वाले बटन को दबा के आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये गाड़ी का 360 डिग्री व्यू आपको दिखा रहा है। एग्जैक्टली गाड़ी जहाँ हम खड़े हैं वही हमको व्यू मिल रहा है। आप इस व्यूज़ को टॉगल भी कर सकते हैं तरह तरह के से, अगर आप चाहते हैं कि आप आगे का व्यू देखें, पीछे का देखें, जैसा भी। काफ़ी अच्छा है, क्लैरिटी भी इसकी डिसेंट है। अब गाड़ी की स्टोरेज स्पेसेस भी आपको बताएं, बहुत ही प्रैक्टिकल गाड़ी है, काफ़ी सारी जगह आपको इसमें मिल जाती है। आप अगर अपना फ़ोन रखना चाहते हैं तो देखिए आगे डैशबोर्ड में आपको जगह मिल जाती है, काफ़ी सारी जगह है, आप अपना फ़ोन यहाँ पर रख सकते हैं। चारों डोर पैड्स में भी आपके फ़ोन रखने की जगह है, आराम से आपके बड़े साइज़ का, प्लस साइज़ का फ़ोन आप रख सकते हैं। पीछे यहाँ पर सीट के पीछे भी एक फ्लैप है, यहाँ पर भी आप अपना फ़ोन होल्ड कर सकते हैं। और सबसे बढ़िया जगह लग्जरी वाली जो सेंटर में ट्रे दी हुई है, यहाँ पर आप अपना फ़ोन रख सकते हैं और अपने जर्नी का आनंद ले सकते हैं। आप अगर थर्ड रो वालों की भी बात करें तो यहाँ पर भी देखिए दोनों तरफ एक बॉक्स से बने हुए हैं, यहाँ पर अपना फ़ोन रख दीजिए। यहाँ पर एक बॉर्डर भी दिया गया है जिससे आपका फ़ोन गिरेगा नहीं, फ़ोन अंदर ही आपके बॉक्स के अंदर ही रहेगा। गाड़ी के बॉटल होल्डर्स की बात करें तो देखिए आपको आगे वाले दरवाजे में एक एक लीटर की बॉटल होल्डर्स मिल जाते हैं। आप आगे भी बॉटल रख सकते हैं और पीछे भी बॉटल रख सकते हैं। यहाँ आगे सेंटर के अंदर आपको दो अच्छे खासे साइज़ के बॉटल होल्डर्स मिल जाते हैं, आप अपनी बॉटल कैन वगैरह रख सकते हैं। अब मेरा फेवरेट पार्ट, ये बीच में कैप्टन सीट्स के बीच में ये देखिए एक ट्रे सी आती है, इस ट्रे को आप खोलिए और यहाँ पर आप अपनी बॉटल होल्ड कर दीजिए। कितनी प्रैक्टिकल जगह है। बात यहीं ख़त्म नहीं होती, थर्ड रो वालों के लिए भी जगह दी गई है और एक एक नहीं दो दो कप होल्डर दिए गए हैं। ये देखिए एक में तो आपके पूरे अच्छे खासे साइज़ की एक एक लीटर की बॉटल आ जाएगी और आपके कैन या जो भी आपकी ग्लास ड्रिंक वगैरह है वो आप यहाँ साइड में भी रख सकते हैं। चार्जिंग पॉइंट्स भी देखिए गाड़ी में कितने सारे दिए हुए गए हैं। आगे यहाँ आपको डैशबोर्ड के नीचे यहाँ पर एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट दिया गया है। यहाँ फ्रंट में आपको एक टाइप सी और एक टाइप ए चार्जिंग पोर्ट दिया गया है। पीछे सेकेंड रो वालों के लिए भी दो आपको टाइप सी चार्जिंग पॉइंट्स दिए गए हैं और थर्ड रो में पीछे की तरफ भी आपको एक 12 वोल्ट का पावर आउटलेट मिल जाता है। इस इन्विक्टो के अल्फा प्लस में आपको देखिए पैनारोमिक सनरूफ मिल जाती है और एम्बिएंट लाइट भी मिल जाती है। जो इसका जेटा प्लस आता है उसके अंदर आपको सनरूफ नहीं मिलेगी, ना छोटी ना पैनारोमिक। इस सनरूफ को आपको खोल के दिखाते हैं, देखिए इसमें आपको ये यहाँ पर बटन दिए गए हैं, इस बटन से आप इसका फ्लैप खोल सकते हैं और जो इसका ये ग्लास पीस है इसको खोलने के लिए भी यहाँ पर सेपरेट बटन दिया गया है। देखिए सनरूफ की ओपनिंग बहुत बड़ी है, पैनारोमिक सनरूफ पूरा सेकंड रो कवर करती है और ये जो आगे ओपनिंग है ये भी डिसेंट साइज़ की है। आप अगर कहीं फोटोग्राफी के लिए बाहर निकलना चाहते हैं तो आप बिल्कुल मेरे साइज़ एंड बिल्ड का आदमी भी इससे बाहर आराम से निकल सकता है। देखिए, अब दिखाते हैं आपको इस गाड़ी का एमआईडी। इसमें आपको सेमी डिजिटल एमआईडी मिल जाती है, इसमें आपको एनालॉग भी मिलता है और बीच में आपको एक डिजिटल स्क्रीन मिल जाती है जो आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दिखा देती है। यहाँ सेंटर में इसमें आपको कोई भी सनग्लास होल्डर नहीं मिलता है। यहाँ आगे आपको लाइट्स मिल जाती है, देखिए ये लाइट है यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, और इसमें एक लाइट मैंने आपको दिखाई थी थर्ड रो में भी आपको मिल जाती है। इसके जो ये सन फ्लैप्स आते हैं, इसके अंदर भी आपको मिरर और मिरर में लाइट मिल जाती है। ये आपको ड्राइवर साइड भी मिल जाती है, देखिए इधर भी आपको मिरर और लाइट दोनों मिल जाती है। ये वाला जो फीचर है ये आपको जेटा प्लस में नहीं आएगा, ये सिर्फ और सिर्फ अल्फा प्लस में आएगा। इस गाड़ी की जो एम्बिएंट लाइट है ये भी बहुत खूबसूरत लगती है, ये आगे थ्रू आउट डैशबोर्ड के अंदर चलती है और ये देखिए यहाँ सनरूफ के भी साइड में दोनों तरफ आपको मिल जाती है।
ये हमने आपको marutisuzuki invicto के बारे में सारी बातें बता दी है। अगर आप या आपकी फैमिली इस गाड़ी को लेने का प्लान कर रहे हैं और हमसे कुछ सवाल रह गए हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम उसका इंस्टेंट जवाब देने की कोशिश करेंगे।
हमेशा की तरह अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे Engine Buddies के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे हमारी अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए सेफ रहिए, स्वस्थ रहिए। Thank you so much.